Newsleaders की हर खबर पाने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ।
नमस्कार, Newsleaders में आपका स्वागत है। खबर सेंधवा ग्रामीण थाना क्षेत्र के ग्राम वाकीगोई से है, जहां पर मंगलवार को कुछ लोगों ने सेंधवा ग्रामीण थाना क्षेत्र के टीआई विकास कपिस के खिलाफ शिकायती आवेदन दिया है। लोगों ने शिकायत करते हुए कहा है कि उनके लड़कों के खिलाफ झूठा केस दर्ज कर गिरफ्तार करने व केस दर्ज न करने की एवज में राशि मांगने के आरोप लगाए हैं। मामले की निष्पक्ष कार्रवाई करने की मांग भी की है। आपको बता दें, ग्राम वाकीगोई निवासी हरिपिता काशीराम, रेखाबाई पति कमल, गोपाल सहित अन्य लोगों ने आवेदन देकर शिकायत में बताया, 12 मई को ग्रामीण थाना पुलिस ने उनके परिजन सुरेश पिता हरि, कमल पिता बालचंद, धर्मेंद्र पिता गोपाल ग्राम वाकीगोई व गोलू पिता विक्रम डावर निवासी सादलपुर को पकड़ा। नाबालिग लड़की से दुष्कर्म करने व उसके आपत्तिजनक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल करने के आरोप लगाकर केस दर्ज किया गया है। वहीं सेंधवा ग्रामीण थाना क्षेत्र टीआई विकास कपिस का कहना है, नाबालिग लड़की की शिकायत पर चारों आरोपियों के खिलाफ दुष्कर्म करने व IT act के तहत केस दर्ज किया है। आरोपियों ने लड़की के आपत्तिजनक फोटो व वीडियो सोशल मीडिया ग्रुप में डाले हैं, इस पर उन्हें गिरफ्तार किया है। परिजन झूठे आरोप लगा रहे हैं।
आपका?
अमर।
कहाँ से आए हैं?
हम ग्राम गोईवाकी चचरा फाटा से आए हैं।
थाना कौन सा लगता है आपका?
ग्रामीण सेंधवा, सेंधवा ग्रामीण।
क्या घटना हो गई आप लोगों ने क्या किस लिए आए हो?
हम एसपी साहब के साथ उच्च स्तरीय जांच करवाने के लिए आए हैं, क्योंकि एक लड़की ने हमारे ऊपर झूठा आरोप लगा रखा है, जो कि मेरे भाई है, और तीन अन्य, अन्य सदस्य पे झूठा आरोप लगा के उसे अन्य प्रकार की धारा लगा के उसको तीन सौ छिहत्तर और कोई बहुत आर टी ए की धारा लगा के उनको फंसा रखा है जेल में।
IT act.
हम
किस प्रकार क्यों क्या करा था क्या क्या घटना क्या हो गई थी? क्यों?
घटना ऐसी हुई थी कि वो लड़की को हमने रंगों हाथ पकड़ लिया था, लेकिन उस लड़की ने उस बात को दबाने के लिए, हमारे से बदला लेने के लिए हमारा भाई उनको आरोपी बना के जेल में धकेल दिया गया।
तो पुलिस क्या कर रही है? कौन टीआई कौन है और क्या आपके ऊपर आप लोगों के
हमारे ग्रामीण क्षेत्र का है कप, कप, हाँ, विकास कपिस है।
विकास
सब लड़की के साथ, लड़की के माँ बाप के साथ मिलके उन्होंने झूठी अपराध मतलब झूठी एफ आई आर दर्ज करके और इन पे अन्य प्रकार के केस आर टी आई का
नहीं, आपको क्या बोला टीआई साहब?
आपको क्या बोला टीआई साहब?
टी आई साहब मेरे को अभी मतलब एक सौ इक्यासी के लिए मैंने शिकायत डाल रखी है। वो बोलता आप एक सौ इक्यासी की शिकायत बंद करवा दीजिए, अन्यथा आपकी जो आंखों में दिखता नहीं है ना, वो दिखाई देने लग जाएगा आपको।